Hello my dear students, welcome to Best English Classes. मैं हूं प्रतीक तंवर और आज हम पढ़ रहे हैं Kamla Das की लिखी poem the dance of eunuchs. इसकी समरी, इसका एनालिसिस मैं आपको दूंगा। ये एक सिंबॉलिक पोयम है, यानी यहाँ पर जो यूनुक्स की बात हो रही है, ट्रांसजेंडर की बात हो रही है, किन्नरों की बात हो रही है, वो एक सिंबल के रूप में है। हमारी Kamla Das विक्टिम है पैट्रियार्कल सोसाइटी की, यानी जो पुरुष सत्तात्मक समाज है उसकी ये पीड़िता है। यानी इनको लगता है कि ये जो पुरुष सत्तात्मक समाज है, जहाँ पर पुरुषों का राज है, वहाँ पर महिलाओं को नीची दृष्टि से देखा जाता है। अब ये पोयम सिंबॉलिक क्यों है? क्योंकि किन्नरों को भी अच्छी नज़र से नहीं देखा जाता है, उन्हें भी, आ, वो भी एक तरीके से लाचार हैं। तो आइए इसको थोड़ा और अच्छे से हम देखते हैं, इसके बारे में बात करते हैं। वो ये कहते हैं कि Kamla Das कहती हैं कि जो किन्नर हैं वो सज धज के रहते हैं, डांस करते हैं, उन्हें देखकर ऐसा लगता है कि वो एंजॉय कर रहे हैं, पर एक्चुअल में उनके अंदर कोई जॉय नहीं है। तो ये खुद भी अपने आप को ऐसा ही मानती हैं कि उनके अंदर कोई इनर जॉय नहीं है। दोस्तों, इस पोएम में कोई स्टैंजा नहीं है, पर तीन पार्ट में आप इसको डिवाइड कर सकते हैं। पहले पार्ट में तो वो अट्रैक्टिव चीज़ों के बारे में बात करती हैं जिन्हें कि यूनुक्स यानी किन्नर यूज़ में लेते हैं लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए, उनसे पैसे लेने के लिए। दूसरे पार्ट में वो बात करती हैं उनकी इनएबिलिटीज़ के बारे में और उनके अंदर कोई जॉय नहीं है इस बारे में। और तीसरे पार्ट में बारिश आती है जो कि उनके लिए बून भी है और बेन भी है, यानी अच्छा भी है और बुरा भी है। आइए इसका थोड़ा और एनालिसिस करेंगे। सो, पहली लाइन है it was hot so hot. जब यूनुक आए थे डांस करने के लिए, बहुत गर्मी थी, एक बहुत गर्म दिन था। गर्मी की इंटेंसिटी को बताने के लिए हमारी पॉइटेस यहाँ पे हॉट वर्ड को रिपीट करती हैं। वो आए थे क्योंकि उन्हें पैसे की ज़रूरत है, काम तो करना ही पड़ेगा। और उन्होंने वाइड स्कर्ट्स पहन रखी थी, मतलब जो एक महिलाओं का लिबास होता है वो उन्होंने पहन रखा था। And was going round and round, और वो गोल गोल घूम रहे थे, यहाँ वहाँ घूम रहे थे।
अब आगे ये बताया गया है कि उन लोगों के पास में चूड़ियाँ उन्होंने पहन रखी थी, पायल उन्होंने पहन रखी थी, जिनसे वो आवाज़ कर रहे थे, पैरों से आवाज़ कर रहे थे, जिंगलिंग जिंगलिंग जिंगलिंग। और गुलमोहर के जो फूल होते हैं वो उन्होंने लगाए हुए थे। वो एक गुलमोहर के पेड़ के नीचे डांस कर रहे थे, एक लाल रंग के जो फूल लगते हैं गुलमोहर के। इनकी लंबी चोटियाँ थी, लॉन्ग ब्रैड्स, वो फ्लाई कर रही थी एयर में, हवा में यहाँ वहाँ झूल रही थी। और उनकी जो आँखें थी, डार्क आँखें, वो चमक रही थी। वो लगातार डांस कर रहे थे। ऐसा लग रहा था कि वो तब तक नाचेंगे जब तक उन्हें खून ना आने लग जाए। यानी ये बताया गया है कि उन्हें पैसे के लिए क्या करना पड़ता है, कैसे उन्हें नाचना पड़ता है, कोई उनके दर्द को समझता नहीं है। ये यूनुक्स जितना अच्छे से अच्छा हो सके मेकअप करते हैं ताकि ये थोड़े इंसान जैसे दिखें। हालाँकि इन्हें जैसे पराया समझा जाता है, एलियन की तरह ट्रीट किया जाता है। इन्होंने टैटूज़ बनवा रखे हैं अपने गालों पर और अपने बालों में जैस्मीन के फूल लगा रखे हैं। इनमें से कुछ यूनुक काले हैं, कुछ गोरे हैं, पर सोसाइटी इनको एक जैसी नज़र से देखती है, चाहे गोरे हों या काले हों, सोसाइटी इन्हें अगली ही समझती है। पोइट ने यहाँ पे हार्शनेस की फीलिंग दिखाई है कि गर्मी की दिखाई है, और फिर यूनुक्स के कंपल्शन के बारे में भी बात किया गया है। ये हमारी पोएम का फर्स्ट पार्ट है। एक बार इसको फिर से देखेंगे कि बहुत गर्मी है, यूनुक्स वहाँ डांस कर रहे हैं, वाइड स्कर्ट पहन रखी है, गोल गोल घूम रहे हैं, अपने चूड़ियों से और पायलों से आवाज़ कर रहे हैं। एक गुलमोहर के पेड़ के नीचे ये खड़े हैं, उसे फायरी कहा गया है। फायर यानी जैसे आग, क्योंकि वो लाल रंग के होते हैं उसके ऊपर फूल। इनकी लंबी लंबी चोटियाँ हवा में झूल रही हैं, इनकी काली आंखें चमक रही हैं। ये नाच रहे हैं, नाच रहे हैं, तब तक नाच रहे हैं जब तक पैरों में खून ना आ जाए। इनके गालों पर हरे टैटू हैं, इनके बालों में जैस्मीन फूल हैं। इनमें से कुछ काले हैं और कुछ गोरे हैं। इनकी आवाज़ हार्श है, थोड़ी सी कर्कश है। इनके जो गाने हैं उनमें मेलनकली है। मेलनकली का मतलब होता है उदास। ये कई गीत गा रहे हैं जिनमें लवर्स मर जाते हैं या बच्चों को, अजन्मे बच्चों को छोड़ दिया जाता है। इनमें से कुछ ड्रम बजा रहे हैं, ढोलक बजा रहे हैं।
और कुछ अपनी दुखी छातियों को पीट रहे हैं एंड वेल्ड रो रहे हैं। एंड रिद्ड, रिद्ड का मतलब होता है जैसे सूख जाना, मुरझा जाना। इन वैकेंट एक्सटेसी, एक्सटेसी का मतलब होता है उन्माद। एक खालीपन भी है और एक उन्माद भी है। तो यहाँ पे इनको कहा गया है कि जैसे ये स्टराइल होते हैं, यानी ये बच्चे पैदा नहीं कर सकते हैं, इनके अंदर ना तो प्रॉपर मेल और ना ही प्रॉपर फीमेल के गुण हैं। अब इनकी कहानियों के अंदर, अम, ये लवर मर जाते हैं, अजन्मे बच्चे होते हैं। ये दुनिया की डार्क रियलिटीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, उदासी भरे गीत गा रहे हैं। अब कवि ने यहाँ पे ब्रेस्ट को सॉरी कहा है, छाती को दुख भरा कहा है, क्योंकि इनके खुद के ये कोई काम के नहीं है। कोई इंसान इनसे सेक्सुअल प्लेजर नहीं लेगा, ना ही ये किसी बच्चे को दूध पिला सकते हैं। इनमें ये ब्लेसिंग नहीं है। ये रो रहे हैं, आवाज़ें कर रहे हैं, इनके गानों में एक रुदन है। इनके जो पैर हैं वो दुबले पतले हैं, ऐसे लगते हैं जैसे हाफ बर्न्ट लॉग्स हों, आधी जली हुई लकड़ियाँ, किसी फ्यूनरल पायर की, किसी चिता की। इनका शरीर एकदम सूखा और सड़ा हुआ सा दिखता है। ये सब जो सिंबल्स हैं ये उनकी मिजरेबल कंडीशन को बता रहे हैं कि किस दुख दर्द से वो गुजर रहे हैं। ये गरीब हैं, अनहाइजीनिक कंडीशंस में रहते हैं, इनके पास अच्छे से खाना नहीं है, घर नहीं है, साफ़ पानी नहीं है। ये ज़िंदा होकर भी मरे हुए से दिख रहे हैं। जब ये नाच रहे हैं तो कौवे वहाँ पर शांत हैं और बच्चे उन्हें देख रहे हैं आश्चर्य के साथ। भारत में कौवा एक अच्छा पक्षी नहीं माना जाता है, मतलब ये नाश का या मृत्यु का प्रतीक माना जाता है। पर ट्रांसजेंडर्स को तो यहाँ पे एक कौवे से भी बुरा ट्रीटमेंट मिल रहा है। और बच्चे जहाँ तक हैं, उन्होंने ऐसे ट्रांसजेंडर्स को कभी देखा नहीं है, तो उनके लिए किसी एलियन से कम नहीं है। फिर इसका थर्ड पार्ट आता है जहाँ पे लोग इन्हें देख रहे हैं और उन पे दया खा रहे हैं। अब आसमान को दिखाया गया है जहाँ पर बादल गरज रहे हैं और जल्दी ही बिजली चमकने लगती है और फिर बारिश होने लगती है। थोड़ी सी ही बारिश होती है, हालाँकि उससे थोड़ी मिट्टी की खुशबू आती है।
पर वहाँ पे जो छिपकलियाँ हैं उनके यूरिन की गंदी स्मेल भी आती है और वहाँ चूहों की भी गंदी स्मेल आती है। यहाँ पे इन लाइंस का बड़ा एक डीपर मीनिंग है, यानी यहाँ पर एक्चुअल में बारिश के दो अलग अलग एस्पेक्ट बताए हैं कि एक तरीके से ये ब्लेसिंग भी है क्योंकि गर्मी से लोगों को आराम मिलता है, और दूसरी तरफ यूनुक्स के लिए, ट्रांसजेंडर्स के लिए तो ये एक मुसीबत है क्योंकि ये बेचारे नाच रहे थे, अपना लाइवलीहुड कमा रहे थे, अपनी रोजी रोटी कमा रहे थे, पर बारिश की वजह से अब लोग वहाँ से चले गए। तो कोई चीज़ जहाँ आम लोगों के लिए एक ब्लेसिंग की तरह है, वो इन बेचारे ट्रांसजेंडर्स के लिए तो एक मुसीबत की तरह है। यहाँ पे हमारी कवियत्री Kamla Das ने ये बताया है कि औरतें भी इन यूनुक्स की तरह सब ह्यूमंस की तरह ट्रीट की जाती हैं, यानी उन्हें भी बराबर का दर्जा नहीं मिलता। एक औरत का काम भी सिर्फ अपने हस्बैंड को खुश रखना और परिवार को खुश रखना माना जाता है, चाहे वो खुश हो या ना हो, उसे मुस्कुराना पड़ता है और बहुत काम करना पड़ता है। तो यहाँ पर ट्रांसजेंडर्स एक सिंबल की तरह Kamla Das ने यूज़ में लिए हैं। I hope आपको ये पोएम अच्छे से समझ में आ गई होगी। यदि चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर दें। जल्दी फिर मिलेंगे एक और टॉपिक के साथ। Don't forget to like the video. Thank you so much.